जय जवान, जय किसान। कुदरत, यदि कुदरत का हम ख्याल रखेंगे तो कुदरत कई गुना ख्याल हमारा रखती है। और कुदरत से हम खिलवाड़ करते हैं तो कुदरत भी हमारे साथ कई गुना ज़्यादा खिलवाड़ करती है। आजकल हमने बिना मतलब खाद, जहर, अनेकों तरह के पेस्टिसाइड, पता नहीं क्या क्या इस कुदरत में डालना शुरू कर दिया और तब से कुदरत हमसे शायद नाराज़ है। तो इसके लिए हमें वापस उस पद्धति पर लौटना होगा जो हमारी पुश्तैनी जो सिस्टम हुआ करता था खेती का, जो पुश्तैनी कल्चर था। हम अपना कल्चर छोड़ के विदेशी कल्चर के पीछे भाग रहे हैं। आज हम आपको एक अलग तरह की खेती, अलग तरह का सिस्टम दिखा रहा हूँ। देखो किसान भाइयों, एक खेत के अंदर दो तरह की फसल है। ये आप देख रहे हो मूंग और ये है नरमा। तो नरमा में तरह तरह के रोग हैं, मूंग में तरह तरह का रोग है, लेकिन यहाँ देखिए एक अनोखा नज़ारा कि ये मेड बनाई है और इस मेड के ऊपर हाथ से नरमे की बिजाई की गई है। मेघ गरजना भी आप देख रहे हो, बहुत खुशनुमा मौसम बना हुआ है। अब देखिए दो फसलों में पहले मैं आपको मूंग की दिखा रहा हूँ। मूंग के अंदर देखिए बढ़िया तरीके की हाइट है और अच्छा यहाँ पे कोर उठाया हुआ है और इस तरह कतार में सात फुट का गैप है, फिर दो लाइनें नरमे की हैं, फिर सात फुट का गैप है, फिर दो लाइनें नरमे की हैं। इस तरह करके टोटल बीस लाइन नरमे की हैं, तो इसमें चालीस खुड हो गए और इसके बीच में बीस जो हम हड़ाई बोलते हैं, फांट बोलते हैं, वो है मूंग की। तो एक साथ दो दो फसलों का इंतज़ाम किसान भाई ने किया हुआ है। अब इसके पौधे की हाइट देखते हैं और इसमें ये देखते हैं कि इसने अलग क्या किया हुआ है। अलग ये किया हुआ है कि जो भी नरमा था यहाँ से ऊपर से तोड़ दिया गया। आपने मेरी पिछली वीडियो में भी देखा हुआ होगा कि हर पौधा ऊपर से तोड़ दिया गया था। ये देखिए, चाहे वो पौधा छोटा है चाहे वो बड़ा है, हर पौधे को ऊपर से तोड़ दिया गया। और इसमें आपको दिखाया भी होगा कि कुछ नरमा हमने निकाल भी लिया है और फिर से पौधे एक एक पौधे के ऊपर चार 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 पाँच पाँच खिले हुए हैं। और फिर देखिए इसमें रोग कुछ है या नहीं, ये देखने वाली बात है। मेन मकसद है इसका अपना डीएनए करना।
कहीं भी कोई रोग दिखाई नहीं दे रहा नरमे के अंदर। और नरमे की तोड़ देने के बाद में भी छः फुट से ज़्यादा इसकी हाइट है। बहुत तरह के नरमे के टिंडे जो खिले हुए हैं, इनका प्रशिक्षण कर रहे हैं। किसी में भी कोई गुलाबी सुंडी या किसी तरह का प्रभाव नहीं है अभी तक। और ज़्यादा पानी से कुछ फूल पत्तियाँ गिर जाती हैं, गिरी हुई यहाँ भी हैं, लेकिन कोई नाम मात्र। और आज रक्षाबंधन है, उन्नीस तारीख है तो आज पौधे के ऊपर टिंडे देखिए। ये बी टी टू ही है, ना कि बी टी थ्री है। ये देखिए, ये भी ऊपर से तोड़ा हुआ है, इसके बाद में इसकी शाखाएँ फैली हैं और टिंडों की भरमार है। ये देखिए, और फिर बीच बीच में ये जो मैं आपको बताया कि तीन तीन चार चार टिंडे खिले हुए हैं और किसी तरह का कोई रोग इसमें नहीं है। हर पौधे को ऊपर से तोड़ दिया गया था। दूसरी तरफ ये मूंग की फसल देख रहे हो और इस तरफ ये मूंग की फसल देख रहे हो। तो क्या इस तरह की खेती हमें करनी चाहिए? आप कमेंट में हमें सुझाव भी दें। और ये खेती आपको घाटा नहीं करेगी, क्योंकि देखिए <clears throat> दो फसल है, किसी कारण कुदरत का कहर टूटता है। देखिए कुदरत के साथ तो हमने छेड़खानी की है, जिसकी वजह से हमें इसका भुगतान करना पड़ता है। कुदरत का जब कहर टूटता है तो सबसे पहले जो बेबस और लाचार दिखाई देता है वो होता है किसान। और यहाँ आपको एक ना एक फसल तो ज़रूर संभाल लेगी। ये देखिए, तो यहाँ दो दो फसलें हैं और फसल में पौधों की हाइट आप देख रहे हो, एक एकड़ के अंदर ये लगा हुआ है। यहाँ पे आपको फूल फूल साथ साथ टिंडे कुछ खिले हुए हैं। ये देखिए टिंडों की संख्या। आज 19 अगस्त को ही हम हर पौधे के ऊपर देखना चाहें तो कम से कम 40 से 50 टिंडे अभी भी लगे हुए हैं। और ऊपर ये देखिए पूरी तरह से लबालब, पत्तों की संख्या कम, टिंडे ज़्यादा, कोई तरह का रोग नहीं है। तो हमें इस तरह की खेती करनी चाहिए, नए नए प्रशिक्षण करने चाहिए, क्योंकि देखिए किसान का कोई नहीं होता। हम सरकारों के ऊपर आंख मूंद के नहीं बैठ सकते कि वो हमें बताएंगी कि क्या करना है, क्योंकि हमारे देश का कृषि मंत्री वो है जो कभी खेत में नहीं गया, शिक्षा मंत्री वो है जिसने कोई बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं की, वाणिज्य व्यापार मंत्री वो है जो घर में कभी सब्जी नहीं लाया, और इनमें से जो कुछ भी नहीं जानता वो प्रधानमंत्री है। तो ऐसे में हमें खुद की देखभाल खुद करनी होगी।
और अपने तरीके से, क्योंकि हमसे ज़्यादा खेती बाड़ी के बारे में कौन जानेगा? किसान से ज़्यादा बड़ा एग्रीकल्चर का डॉक्टर कोई नहीं है। किसान से बड़ा कोई जानकार नहीं है खेती के बारे में। तो खुद अपने हिसाब से आप खेती करो, अपने तरीके से खेती को डेवलप करो, इसी में अपनी भलाई है। तो यहाँ आपने देखा कि एक ही एकड़ में दो दो तरह की फ़सलें। ये देखिए, एक शानदार नज़ारा, क्योंकि मूंग की बिजाई काफ़ी बाद में हुई है, उससे पहले नरमे में दो दो तीन तीन बार हड़ाई कर दी गई थी। ये बीच के रास्ते जो देख रहे हैं, यहाँ ट्रैक्टर से हैरो से इसकी अड़ाई की है। आप पीछे वीडियो में भी देख सकते हैं कैसे हमने इसकी हड़ाई की थी, हड़वा की थी। और हाइट भी लगभग आप मानो छः फुट चली गई है और बढ़िया फूल, बढ़िया टिंडे। ये देखिए। जय जवान, जय किसान साथियों। कमेंट, सब्सक्राइब, लाइक, ये सब की ज़रूरत है, क्योंकि ये सब आप हमें मुहैया करवाएँगे तो हम आपके लिए नई नई वीडियो, नई नई तकनीक और अपनी कोई भी वीडियो कोई एडिट नहीं होती, सारी की सारी लाइव वीडियो हैं। आप शुरू से लेके अब तक जो भी वीडियो आप देख सकते हो, सारी की सारी लाइव हैं। तो किसान भाइयों, इतनी मदद ज़रूर किया करें आप। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।